Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हमारी SSC MTS Exam 2023 की सीरीज चल रही है उसका 25 पार्ट, 25वां पार्ट आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे, जिसमें most expected most repeated questions को हम कवर करते हुए चल रहे हैं। हर एक क्वेश्चन एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन होगा। जिस टाइप के क्वेश्चन, जिस पैटर्न पे आपके एमटीएस के एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसी टाइप के क्वेश्चंस आज आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन से। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, what was the duration of the second five year plan. तो दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो गिवन ऑप्शंस में से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 1956 से लेके 1961 तक। अगर सेकंड फाइव ईयर प्लान की बात करी जाए, ये कौन से मॉडल पे बेस्ड था? आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि इसका एम क्या था, कौन से मॉडल पे बेस्ड था, क्या ड्यूरेशन था, ये सब क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो ये कौन से मॉडल पे बेस्ड था? तो पीसी महालनोबिस मॉडल पे बेस रहेगा, जिसका एम क्या था? एम हो गया, ऑब्जेक्टिव हो गया, कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एम था, ऑब्जेक्टिव था सेकंड फाइव ईयर प्लान का। जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था उसका एम पूछा जाता है आपसे, तो उसमें एग्रीकल्चर डेवलपमेंट एम था। और थर्ड फाइव ईयर प्लान में एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट और सेल्फ रिलायंस, तीनों चीज पे फोकस किया गया था। जो टारगेट रखा गया था, टारगेट ग्रोथ रेट, वो 4.5% का रखा गया था सेकंड फाइव ईयर प्लान में, लेकिन जो हमने अचीव किया था ग्रोथ रेट वो करा था 4.27% का। तो ये भी आपका सक्सेसफुल नहीं हो पाया था। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान आपका सक्सेसफुल रहा था, सेकंड फाइव ईयर प्लान आपका थोड़ा सा कम रह गया था, अचीव नहीं कर पाए थे टारगेट को। जो 24% जो था वो पब्लिक सेक्टर एक्सपेंडिचर में स्पेंड किया गया था हैवी इंडस्ट्रीज पे। जो हैवी इंडस्ट्रीज हैं, क्योंकि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट मेन फोकस था, तो इंडस्ट्रीज पे ज्यादा फोकस किया गया था। 28% जो अमाउंट था वो ट्रैफिक और कम्युनिकेशन पे इन्वेस्ट किया गया था। जो कुछ प्लांट्स यहाँ पे स्टैब्लिश हुए थे, इंडस्ट्रियल प्लांट्स जो थे, जिसमें आपका भिलाई पावर प्लांट हो गया, रुड़कीला पावर प्लांट हो गया और दुर्गापुर स्टील पावर प्लांट हो गया। ये तीन आपके मेन प्लांट्स थे जो कि सेकंड फाइव ईयर प्लान के दौरान आपके इस प्लान के अंडर जो थे स्टैब्लिश किए गए थे। यहाँ पे इंडिया ने ऑप्ट किया था पहली बार मिक्स्ड इकोनॉमी के लिए। ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। इससे पहले ये जो टॉपिक है हमारा फाइव ईयर प्लान, इसकी सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे मिलेगी, जिसमें फर्स्ट फाइव ईयर प्लान को और ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान तक सारे फाइव ईयर प्लान्स को फुल डिटेल में हमने कवर किया है, तो आप उसको देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, which country hosted the Commonwealth Games in 2022? तो किस देश ने 2022 में राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी की थी? ये क्वेश्चन आपका 2022 में और 2023 में जो अभी आपके रिसेंट के एग्जाम्स हुए थे उसमें कॉमनवेल्थ गेम्स से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर बर्मिंघम इंग्लैंड हो जाएगा।
अगर यहाँ पे हम कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें 2022 की, तो इसमें फर्स्ट रैंक ऑस्ट्रेलिया की रही 178 मेडल्स के साथ, 67 गोल्ड, 57 सिल्वर और 54 ब्रॉन्ज। सेकंड रैंक पे आपका इंग्लैंड रहा है 176 मेडल के साथ। आपसे इंडिया की रैंक पूछी जाती है कि इंडिया की क्या रैंक थी कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में, तो उसमें आपका फोर्थ रैंक, इंडिया की फोर्थ रैंक रही। इंडिया ने टोटल कितने मेडल जीते ये भी पूछा जाता है, तो इंडिया ने 61 मेडल जीते, उनमें से 22 गोल्ड्स थे, 16 सिल्वर थे और 23 ब्रॉन्ज मेडल थे। यहाँ पे जो गोल्ड जिन्होंने हमारा जीता है, कुछ उनकी बात करते हैं तो किस किस ने जीता है, तो उसमें शामिल है आपकी मीराबाई चनू, जेरमी लेरिंगुंग, अचितन शोली, सुंदर, बजरंग पुनिया, साक्षी मलिक, दीपक पुनिया, रवि कुमार दहिया, विनेश फोगाट, नवीन, भाविना पटेल, नीतू गंगास, अमित पंघल, एल्डोस पॉल, निखत जरीन, पीवी सिंधु, लक्ष्य सेन और शरद कमाल। ये आपके क्या रहेंगे जिन्होंने गोल्ड जीता है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में। यहाँ पे हमने कुछ नेम आपके यहाँ पे कवर किए हैं, बाकी 22 टोटल इंडिया ने गोल्ड जीते हैं। आपसे ये क्वेश्चन भी पूछे जाने की काफी चांसेस रहेंगी कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 में कौन होस्ट करेगा, तो विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में होस्ट किया जाएगा 2026 वाला। 2024 का जो ओलंपिक गेम्स हैं वो कहाँ पे ऑर्गेनाइज होंगे आपके, तो वो पेरिस फ्रांस में होंगे। ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में मिल सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, on which river is the Jog fall और Gersoppa fall Mahatma Gandhi falls located. तो जॉग, गरसोपा और महात्मा गांधी जलप्रपात किस नदी पर स्थित हैं? सबसे पहले तो क्वेश्चन यही हो गया आपका कि ये जो फॉल्स हैं कहाँ पे है, कौन सी स्टेट में है, तो आप देख सकते हैं कर्नाटका आपको मिला हुआ है, कर्नाटका में लोकेटेड है आपका जॉग फॉल, गरसोपा फॉल और महात्मा गांधी फॉल्स। अब ये कौन सी रिवर पे हैं आपके, तो रिवर की अगर बात करी जाए तो शरावती रिवर रहेगी जिसपे आपके लोकेटेड हैं, जिसपे आपको मिलेंगे जॉग, गरसोपा और महात्मा गांधी फॉल्स। अब यहाँ पे वाटरफॉल्स की बात करी गई है तो कुछ वाटरफॉल्स को कवर करेंगे, जैसे दसम फॉल्स आपके झारखंड में कांची रिवर के अराउंड सिचुएटेड है, दूधाधर फॉल्स आपके मध्य प्रदेश में नर्मदा रिवर के अराउंड सिचुएटेड है, दुदुमा फॉल्स है आपके उड़ीसा में मचाकुंड रिवर के अराउंड, गोकक फॉल्स कर्नाटका में घटप्रभा रिवर के अराउंड सिचुएटेड है, चूलिया फॉल राजस्थान में चंबल रिवर के अराउंड है, चित्रकूट फॉल्स छत्तीसगढ़ में इंद्रावती रिवर के अराउंड सिचुएटेड है, दूध सागर फॉल गोवा स्टेट में मांडवी रिवर के अराउंड है, शिव समुद्रम फॉल्स आपके कर्नाटका में कावेरी रिवर के अराउंड सिचुएटेड है, कपिल धारा फॉल्स मध्य प्रदेश में नर्मदा रिवर के अराउंड है, कुंचिकल फॉल्स है कर्नाटका में वारही रिवर के अराउंड, अमृत धारा फॉल्स है छत्तीसगढ़ में हसदियो रिवर के अराउंड। तो ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स हैं, बाकी वाटरफॉल्स की सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले सिर्फ 79 रुपीज में एक आपको ई बुक मिल रही है हमारे द्वारा, जिसमें कुछ STATIC GK के टॉपिक्स हैं और कुछ आपके करंट अफेयर 2022 के टॉपिक्स हैं। ये सब टोटल 19 टॉपिक्स हैं जिनसे एग्जाम्स में क्वेश्चन बार-बार आपके रिपीट होते हैं। तो ये आप अगर इंटरेस्टेड हो इसको बाय करने के लिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर आपको फाइल डाउनलोडिंग में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पे हमको डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगला क्वेश्चन हमारा Mughal garden recently news is located in which state और यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया। तो हाल ही में खबरों में रहा मुगल गार्डन भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली। इंडिया की कैपिटल न्यू दिल्ली में आपको मुगल गार्डन मिलेगा, जो कि अभी हाल ही में न्यूज में था क्योंकि मुगल गार्डन का नाम बदल दिया गया है। तो मुगल गार्डन का नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया है, तो Mughal garden is renamed as Amrit Udyan. Amrit Udyan नया नाम रहेगा मुगल गार्डन का, आपको एग्जाम में मिल सकता है। यहाँ पे मुगल एम्पायर की, मुगल की बात करी गई है तो मुगल एम्पायर 1526 से लेके 1857 तक रहेगा, जिसके पहले रूलर थे बाबर 1526 से 1530 तक। जो लास्ट रूलर थे वो थे बहादुर शाह सेकंड 1837 से 1857 तक। जो पहली बैटल हुई थी पानीपत की वो 21 अप्रैल 1526 को लड़ी गई थी, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोधी, जो लोधी वंश के लास्ट रूलर थे लोधी डायनेस्टी के, उनको हरा दिया था और मुगल एम्पायर को स्टैब्लिश कर दिया था। The Bhimbetka rock shelter is a UNESCO world heritage site situated in which state? तो भीमबेटका रॉक शेल्टर जो कि एक यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है, जो किस राज्य में स्थित है? तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, इसलिए जितनी भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हो गई, हमारी रामसर साइट्स हो गई, उनकी आपको ध्यान रखनी है कि वो कहाँ पे लोकेटेड है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर मध्य प्रदेश हो जाएगा। मध्य प्रदेश स्टेट में आपको मिलेगा भीमबेटका रॉक शेल्टर। जो भीमबेटका रॉक शेल्टर है ये ओल्डेस्ट नोन रॉक है इंडिया की, रॉक आर्ट फॉर्म है इंडिया की, जिसमें कुछ अगर शेल्टर्स की बात करी जाए तो वो करीब करीब वन लाख ईयर्स ओल्ड है, एक लाख साल से भी पुराने आपको रॉक शेल्टर्स मिलेंगे। कहाँ पे? भीमबेटका रॉक साइट के। इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऐड किया गया था 2003 में। आपसे ईयर भी कभी कभार पूछ लिया जाता है कि ये जो चीज है, ये जो है हमारा, इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऐड किया गया था कौन से साल में, तो आपको ईयर भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा कैपिटल से हो जाएगा, कंट्री से हो जाएगा कि Nicosia is the capital of which country. तो निकोसिया किस देश की राजधानी है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर साइप्रस हो जाएगा। साइप्रस देश जो है, साइप्रस कंट्री की कैपिटल है निकोसिया।
अगर साइप्रस की बात करी जाए तो साइप्रस एक छोटा सा देश रहेगा आपका टर्की के पास, जो टर्की देश है उसके पास आपको ये मिलेगा। टर्की की कैपिटल क्या है? अंकारा रहेगी। इजराइल की कैपिटल है जेरूसलेम। यूक्रेन की कैपिटल कीव हो जाएगी। रशिया की है मॉस्को कैपिटल। बांग्लादेश की कैपिटल आपकी ढाका हो जाएगी। जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग है 1906 में इसको स्टैब्लिश किया गया था और इसको भी जो स्टैब्लिश किया गया था वो आपका ढाका में ही किया गया था। Dabolim airport is situated in which of the following state? तो डबोलिम जो हवाई अड्डा है निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका जनवरी का करंट अफेयर का क्वेश्चन रहेगा, जिसमें हमारा करेक्ट आंसर गोवा हो जाएगा। गोवा स्टेट में रहेगा आपका दबोलिम एयरपोर्ट। ये नया एयरपोर्ट रहेगा जो कि दूसरा एयरपोर्ट है गोवा स्टेट का। पहला एयरपोर्ट कौन सा है? तो पहला वास्को ड गामा एयरपोर्ट आपको मिलेगा साउथ गोवा में। अब ये नॉर्थ गोवा में आपका नया एयरपोर्ट खोला गया है जिसको डबोलिम एयरपोर्ट बोलते हैं। इसके और जो नेम है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इसको मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाएगा और इसको मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि ये आपका एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपका गोवा में लोकेटेड है, नॉर्थ गोवा में। इसको ऑपरेशनलाइज किया गया 5 जनवरी 2023 को। इसकी जो फाउंडेशन स्टोन रखी गई थी वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रखी थी नवंबर 2016 में। तो ये जो एयरपोर्ट है इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Mount Harriet National Park is situated in which place? तो माउंट हैरियट राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान पर स्थित है? तो ये हमारा हो जाएगा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड एक यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, जहां पे आपको माउंट हैरियट नेशनल पार्क मिलेगा। अब अगर बात करी जाए कि साउथ बटन नेशनल पार्क, ये भी आपका कहाँ पे है? अंडमान निकोबार आइलैंड पे ही आपका लोकेटेड है और ये स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है इंडिया का। हेमिस नेशनल पार्क जो कि कहाँ पे लोकेटेड है? लद्दाख में, और ये लार्जेस्ट नेशनल पार्क है इंडिया का, जो कि फेमस है स्नो लेपर्ड्स के लिए। जो अंडमान निकोबार आइलैंड रहेगा यहाँ पे टोटल आपको कितने 9 नेशनल पार्क्स मिलते हैं अंडमान निकोबार आइलैंड पे, और मध्य प्रदेश में भी आपको 9 नेशनल पार्क्स मिलेंगे जो कि किसी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी के सबसे ज्यादा आपके नेशनल पार्क्स हो जाएंगे। माउंट हैरियट नेशनल पार्क जो हमारा क्वेश्चन था, इसका नाम बदलकर अब माउंट मणिपुर नेशनल पार्क कर दिया गया है। तो न्यू नेम जो है, चेंज नेम, आपको ये भी याद रखना है। What is the name of the parliament of Afghanistan country? तो अफगानिस्तान देश की संसद का क्या नाम है? पीछे अफगानिस्तान जो कंट्री है हमारी, ये काफी ज्यादा चर्चित रही थी। तालिबान जो अटैक हो गया था, तालिबान ने जो कब्जा लिया था अफगानिस्तान कंट्री को, तो उसकी वजह से काफी ज्यादा चर्चा में रही थी आपकी अफगानिस्तान कंट्री। तो हो सकता है आपको अफगानिस्तान से क्वेश्चन देखने को मिल जाए एग्जाम में। तो अफगानिस्तान के बारे में भी कैपिटल, करेंसी, प्रेजेंट हेड, ये सब चीज आप एक बार जरूर पढ़ लें। तो पार्लियामेंट का नेम क्या हो जाएगा? तो हमारा आंसर है शोर। शोर क्या है? पार्लियामेंट का नेम है अफगानिस्तान की।
बाकी कंट्रीज की अगर पार्लियामेंट के नेम्स की बात करी जाए तो बांग्लादेश की पार्लियामेंट को जातिया के नाम से जाना जाता है, इंडोनेशिया की रहेगी पीपल्स कंसल्टेटिव असेंबली, भूटान की रहेगी सोगडू, डेनमार्क की फोकटिंग रहेगी, चाइना की है नेशनल पीपल्स असेंबली, फ्रांस की नेशनल असेंबली रहेगी, फिनलैंड की है डुस्कुंटा, इंडिया की संसद हो जाएगी, आइसलैंड की है एथिंग, ईरान की हो जाएगी मजलिस, जापान की डाइट हो जाएगी और इसराइल की हो जाएगी नेसेट। और जापान और इसराइल की तो सबसे ज्यादा पूछी जाती है आपसे एग्जाम्स में, तो ये आपको ध्यान रखनी है। बाकी हर एक टॉपिक की सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे प्रोवाइडेड है, आप नीचे देख सकते हैं ALL STATIC GK topic के नाम से एक Playlist मिल जाएगी आपको, जिसमें 200 से ज्यादा 200 प्लस टॉपिक्स कवर कराए गए हैं। Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस Playlist को विजिट कर सकते हैं, आपको सारे टॉपिक्स एक जगह ही मिल जाएंगे। अब यहाँ पे एक हमारा क्विज का क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को जरूर कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। तो इसमें हमारा जो क्वेश्चन है आज का वो रहेगा, what was the duration of the second five year plan. तो दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो गिवन ऑप्शंस में से जो भी आपका करेक्ट आंसर है आप उसको जरूर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। कमेंट बॉक्स में अगर आप किसी भी क्वेश्चन को टाइप करते हैं तो वो क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से लंबे टाइम के लिए तैयार हो जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। EBOOK'S- बाय करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कराए गए हैं EBOOK'S- के, आप डिस्क्रिप्शन में जाके EBOOK'S- को बाय कर सकते हैं। जो आपका एमटीएस का एग्जाम होने वाला है 2023 का, उसके लिए एक सेपरेट डेडिकेटेड ई बुक भी आपको जल्द ही प्रोवाइड कराई जाएगी चैनल पे। करंट अफेयर की ई बुक भी आपको मिलने वाली है लास्ट सिक्स मंथ की जल्द ही चैनल पे, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।